नमस्ते बच्चों, मेरा नाम है मोनिका सिंघल, बीघेपुर धौलाना हापुड़ से हूँ। आज हम हमारा परिवेश कक्षा चार की पुस्तक का पाठ चार उत्तर प्रदेश का पठारी भाग पढ़ेंगे। प्रकरण होगा पठारी भाग, लर्निंग आउटकम छात्र उत्तर प्रदेश के पठारी भाग की बनावट तथा लोगों के रहन सहन, व्यवसाय व अन्य जानकारियों से परिचित है। बच्चों, यह है हमारे पाठ चार दक्षिण का पठार। चित्र में हमें उत्तर प्रदेश का नक्शा दिखाया गया है। यह उसका दक्षिणी भाग है। बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं पठार के बारे में। देखो, ज़मीन से ऊंचे उठे समतल मैदान को पठार कहते हैं। गंगा के मैदान के दक्षिण में इस प्रदेश का पठारी भाग है। मानचित्र में देखकर लिखो, यह पश्चिम में डैश राज्य से पूर्व में डैश राज्य तक फैला हुआ है। बच्चों, आप देखो, पश्चिम में कौन सा राज्य है यहाँ पर? राजस्थान। और पूर्व में बिहार। तो हम क्या लिखेंगे? राजस्थान राज्य से पूर्व में बिहार तक फैला हुआ है। इस भाग में जगह जगह छोटी छोटी पथरीली पहाड़ियाँ हैं। हवा, पानी और धूप के कारण ये टूट फूट और घिस गई हैं और ये बहुत उबड़ खाबड़ है। इनके बीच में कहीं कहीं समतल मैदान भी है। इस भाग का ढाल उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग की ओर है। मानचित्र देखकर बताओ कौन कौन सी नदियाँ यमुना नदियाँ में, नदी में मिल रही हैं? बच्चों देखो मानचित्र में कौन कौन सी मिल रही हैं? बेतवा, केन और सोन। गर्मियों में चट्टानें पथरीली होने के कारण बहुत गर्म हो जाती हैं। इस कारण मैदानी भाग की अपेक्षा इस भाग में गर्मी अधिक पड़ती है। इन दिनों ताल, पोखर व कुएं सूख जाते हैं। बच्चों, यहाँ पे कौन कौन से वन्य जीव पाए जाते हैं? यहाँ पर कैमूर वन्य जीव विहार स्थापित किया गया है। यह मिर्जापुर एवं सोनभद्र जिले में है। और बच्चों, यहाँ पर तेंदुआ, लकड़बग्घा, भेड़िया आदि प्रमुख वन्य जीव पाए जाते हैं। और बच्चों, यहाँ पे कौन कौन से काम धंधे होते हैं? देखो, यहाँ के किसान गेहूं, चना, राई, अलसी आदि उगाते हैं। खरीफ फसल में ज्वार, पठारों पर ज्वार, बाजरा, तिल और दालें पैदा की जाती हैं। चंबल की घाटी में मौसमी बाग उगाए जाते हैं।
और बच्चों, यहाँ पर सिंचाई की सुविधा वाले स्थानों पर खेती भी की जाती है। चंबल, बेतवा, केन और सोन नदियों पर बाँध बनाकर नहरें निकाली गई हैं। यहाँ पर खैर के वृक्षों से कत्था निकाला जाता है और लाख भी इकट्ठी की जाती है। बच्चों, यहाँ का रहन सहन कैसा है? इस भाग की आबादी छितरी हुई है, मतलब सघन आबादी नहीं है। यहाँ पर गांव और शहर दूर दूर है। मुख्य शहर हैं झांसी, महोबा, जालौन, ललितपुर, बांद, बांदा, मिर्जापुर और सोनभद्र। बच्चों, यहाँ पर आल्हा और कजरी गाई जाती है। यहाँ पश्चिमी पठारी भाग में ब्रज व बुंदेली तथा पूर्वी पठारी भाग में कौन सी भाषा बोली जाती है बच्चों? भोजपुरी। बच्चों, यहाँ पर कौन कौन सी बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं? बहुउद्देशीय परियोजनाएं किसे कहते हैं? ऐसी परियोजनाएं जिनसे अनेक लाभ मिलते हैं, जिनके कई उद्देश्य होते हैं, जैसे कि सिंचाई करना, बिजली बनाना आदि। पहली है रिहंद योजना, उत्तर प्रदेश की अब तक सबसे बड़ी योजना है और यह गोविंद बल्लभ पंत सागर योजना के नाम से भी जानी जाती है। यह रिहंद नदी पर पिपरी नामक स्थान पर है। दूसरी परियोजना है माता टीला योजना। यह झांसी जिला में बेतवा नदी पर बनाई गई है और गुरसराय तथा मंदर दो नहरें निकाली गई हैं। इन नहरों से झांसी, हमीरपुर तथा जालौन जिलों में सिंचाई की जाती है। बच्चों देखो, अब प्रश्न उत्तर है यहाँ पर। आप मुझे बताइए, दक्षिण की पठारी भाग की बनावट के विषय में आपने क्या पढ़ा था? दक्षिण के पठारी भागों के वनों के में पाए जाने वाले वृक्षों की सूची बनानी है। दक्षिण के पठारी भाग में अधिक गर्मी क्यों पड़ती है? बच्चों देखो, बनावट के बारे में तो पहले पेज पर हमने देखा था कि ज़मीन से उठे हुए समतल मैदान को पठार कहते हैं और गंगा के मैदान के दक्षिण में इस प्रदेश का पठारी भाग है। मतलब यहाँ का जो भाग है वह पथरीली पहाड़ियों से बना हुआ है और बहुत ऊबड़ खाबड़ है, है ना। और यहाँ पर कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं बच्चों? यहाँ पर आप मुझे पाठ पूरा पढ़ेंगे और बताएंगे यहाँ पर कौन से वृक्ष पाए जाते हैं। इसके अलावा दक्षिण के पठारी भाग में अधिक गर्मी क्यों पड़ती है, आप बताइए। पथरीली ज़मीन है और आप पाठ को अच्छे से पढ़ेंगे और बताएंगे और अपने उत्तरों को अपने अध्यापक तक भेजेंगे। नमस्कार बच्चों।